Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. कैसे हैं आप सभी लोग? I hope अच्छे होंगे। और आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं जो भी छात्र जीएस की देखो B.Ed Entrance Exam 2022 की बात करने वाला हूँ। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन एग्जाम में 100% आपको देखने को मिलेंगे। मैं सभी छात्रों से कहना चाहूंगा कि Paper Hacker को अभी सब्सक्राइब कर लो यदि आप b.ed की तैयारी कर रहे हैं। मैं इस वीडियो में केवल 30 क्वेश्चन हम देखने वाले हैं और 30 क्वेश्चनों में से यदि आपका मान लो 20 प्लस क्वेश्चन चले जाते हैं तो आपका टारगेट बहुत अच्छा है, बहुत बहुत अच्छा है। तो आप फटाफट 20 क्वेश्चनों को देखते हैं फटाफट एक्सप्रेस के साथ में, और इन क्वेश्चनों के आंसर आप प्लीज यार करने की कोशिश करना, थोड़ा सा दिमाग लगाना, आपको 100% देखने को मिलेंगे। बहुत सिंपल क्वेश्चन है, बहुत अच्छे क्वेश्चन है और 100% एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो देखो मैं आपसे बोल सकता हूं कि आपको गवर्नमेंट सीट जरूर मिलेगी आप यदि फोकस सही करते हो। कैसे करोगे? जीएस में आपको जो क्लास रहना चाहिए, देखो जीएस में जो टारगेट रहना चाहिए वो 25 प्लस का रहना चाहिए 50 में से, और वही बात करो हिंदी में आपको 50 में से 40 का रहना चाहिए, और रीजनिंग में भी 50 में से 40 का रहना चाहिए, और वही जो आपका कला वर्ग या फिर कोई वर्ग है उसमें आपका 25 को रहना चाहिए। टोटल 130 क्वेश्चन हो जाएंगे, मतलब कि 260 नंबर आपको पक्के मिलने वाले हैं और आपको एक गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन मिल जाएगा बड़े आराम से। ठीक है, किसी की सिफारिश की जरूरत नहीं पड़ेगी। अब देखो यहाँ पहला क्वेश्चन दे रखा है, पाल वंश के पतन के बाद बंगाल में किस राजवंश ने अपना शासन स्थापित किया? इस क्वेश्चन का आंसर सभी लोग कमेंट सेक्शन में आंसर देंगे, क्या रहने वाला है बताओ फटाफट। देखते हैं कौन देता है इस क्वेश्चन का आंसर सबसे पहले। बिल्कुल राइट, जिसने भी दिया है सेन वंश, बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए। निम्नलिखित में से किसे प्रकृति का सुरक्षा वाल्व कहा जाता है? प्रकृति का सुरक्षा वाल्व किसे कहा जाता है बताओ फटाफट। बिल्कुल राइट, यहां आना स्टार्ट हो गया है यहाँ, बिल्कुल ठीक है। जिसने भी वो दिया है ज्वालामुखी, बिल्कुल राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर देखिए, आपको आपको अपनी तैयारी परखनी है, कितने तेज हो आप, कितने फास्ट हो। यहां बोला गया है काली और तिस्ता जो तिस्ता नदी है उनके बीच में हिमालय का कौन सा प्रादेशिक जो विभाग है वो स्थित है। प्रादेशिक जो विभाग होता है वो स्थित है मतलब काली नदी और तिस्ता नदी के बीच में। तो आप कहोगे पंजाब हिमालय, ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है ए परम सत्य आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके आप सामने आ चुका है। जो लोक नृत्य आप देख रहे हैं बिहू, जिसे हम बोहाग बिहू भी बोलते हैं, वो प्रचलित किसका है, कौन से राज्य का है बिहू? बिहू कौन से राज्य का लोक नृत्य है? सभी लोग कमेंट सेक्शन में आंसर देंगे। जिसने भी दिया है असम, बिल्कुल राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर सभी लोग कमेंट सेक्शन में देखो, निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से कौन सा कार्बन का अवरूप नहीं है? कौन सा कार्बन का अवरूप नहीं है? सभी लोग बताइए, निम्नलिखित में से कौन सा कार्बन का अवरूप नहीं है? मीथेन, जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है डी परम सत्य आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहने वाला है? छठे क्वेश्चन, भारतीय संविधान में धन विधेयक की परिभाषा किस अनुच्छेद में दी गई है? धन विधेयक की जो कौन से आर्टिकल में धन विधेयक को बताया गया है बताइए। धन विधेयक को कौन से आर्टिकल बताया गया है? तो जिसने भी दिया है article option number B, article 110, बिल्कुल राइट होगा, आर्टिकल 110।
आर्टिकल 110 बिल्कुल राइट होगा, ठीक है, हाँ आर्टिकल 110 बिल्कुल राइट होने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहने वाला है? सातवें क्वेश्चन का आंसर दीजिए। भारत में युद्ध और वह आक्रमण एवं सशस्त्र विद्रोह के आधार पर किस प्रकार का आपातकाल विद्यमान किया जा सकता है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहने वाला है बताइए। जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है ए, राष्ट्रीय आपातकाल। याद रखना जब युद्ध होता है, जब बाहर आक्रमण कोई हमारे भारत पे करेगा तो हमें उसमें हमारी जो सरकार है कौन सा आपातकाल घोषित करेगी, तो आप कहोगे उस समय राष्ट्रीय आपातकाल लगता है। जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया ए परम शब्द। और राष्ट्रीय आपातकाल में क्या होता है? राष्ट्रीय आपातकाल जो होता है हमारा आर्टिकल जो बात की जाए, आर्टिकल की बात की जाए तो तीन सौ बावन के थ्रू लगता है, तीन सौ बावन के राष्ट्रीय आपातकाल लगता है। और राष्ट्रीय आपातकाल में क्या होगा कि आपको जो आर्टिकल, जो आर्टिकल कह सकते हैं, जो आर्टिकल होता है हमारा, एक होता है बीसवां और इक्कीसवां, ये कभी ये इनको छोड़कर बाकी सब क्या हो जाते हैं, क्या हो जाते हैं, निलंबित हो जाते हैं। मतलब निलंब, आप और पर आप अपना फॉलो नहीं कर सकते कि हमारा ये धर्म करने का अधिकार है, मुझे गाने गाने का अधिकार है, मुझे ये चलने का अधिकार है, वो सब बंद हो जाते हैं। केवल इक्कीस, इक्कीस आर्टिकल बोलता है निष्ठा का अधिकार और बीस बोलता है यदि आपको कोई पुलिस पकड़ के ले जाती है तो पूछने का अधिकार है, बस ये है आपको, ठीक है। बाकी सब खत्म हो जाते हैं, ठीक है, बाकी सारे आर्टिकल तुम्हारे खत्म हो जाते हैं, सारे मौलिक अधिकार खत्म हो जाते हैं, बस यही दो, दो मौलिक अधिकार बचते हैं, एक जीने का अधिकार, ठीक है, निष्ठा का अधिकार और आर्टिकल बाईस, इक्कीस, ये दो रह जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है। इस क्वेश्चन को सब लोग कमेंट सेक्शन में आंसर देंगे क्या रहने वाला है। यहां बोला गया है अचानक किसी गतिविधि के दौरान, गतिविधि मतलब यदि आप दौड़ रहे हैं, अचानक किसी गतिविधि के दौरान किस अम्ल का निर्माण के कारण हमारी पेशियां ऐंठन होती है, मतलब हमारी पेशियों में जो ऐंठन होती है, मतलब जो हमारे दर्द होना लगता है, ऐंठन महसूस होती है, दर्द होता है, वो किस अम्ल के कारण होता है? कौन सा अम्ल हमारी हड्डियों में इकट्ठे हो जाता है पेशियों में? तो आप सभी लोग कहेंगे वो लैक्टिक अम्ल इकट्ठे हो जाता है, जिसके कारण क्या होता है, ऐंठन स्थिति हो जाती है। तो जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है ए परम सत्य आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में विकसित होने वाला पहला आधुनिक उद्योग कौन सा था? भारत में विकसित होने वाला पहला आधुनिक उद्योग कौन सा था? सबसे पहला तो उद्योग हुआ था बेटा लोहा और इस्पात का उद्योग हुआ था भारत के अंदर। जिसने भी ऑप्शन नंबर ए दिया है परम सत्य आंसर हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां देखो बोला गया, दसवां क्वेश्चन को देखेंगे, निम्नलिखित में से अफ्रीका महाद्वीप में कौन सा झील भूमध्य रेखा पर स्थित है? बताइए भूमध्य रेखा पर कौन सी स्थित है? विक्टोरिया झील भूमध्य रेखा पर स्थित है। जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है बी बिल्कुल राइट होगा, विक्टोरिया झील। ठीक है बेटा, कहां है? विक्टोरिया झील है। और जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है बी परम सत्य आंसर होगा। ठीक है, ये अफ्रीका में स्थित है। अफ्रीका महाद्वीप में कौन सी झील? तो आप कहोगे अफ्रीका, इसमें जो विक्टोरिया झील स्थित है, बिल्कुल राइट हो जाएगा जिसने भी ऑप्शन नंबर बी दिया, बिल्कुल ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। यहां देखो बात करने वाले जो क्या बोला है, जोग जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? बेटा जोग जलप्रपात जो है, ठीक है, वो किस नदी पर स्थित है, आप सभी लोग बताएंगे।
बेटा ये जोग जलप्रपात है वो कर्नाटक में है, इस बात को आप याद कर रही है। वो किसमें बेटा? कर्नाटक में है। अब जब कर्नाटक में है तो इसकी मैं आपकी ऊंचाई की बात करूं, ये है बेटा, ये जो ऊंचा की बात करें कितनी ऊंचा है, हम्म तो 250 मीटर ऊंचा है बेटा, ये 250 मीटर ऊंचा है। और किस नदी पर है? तो आप कहोगे सारावती नदी पर है। ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है ए परम सत्य आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां बोला गया, इस क्वेश्चन को देखिए, फैजी यहां बोला गया है फैजी के दरबार डॉट डॉट के दरबार में रहते थे। तो फैजी किसके दरबार में रहते थे आपको बताना है, फैजी किसके दरबार में रहते थे? बिल्कुल <clears throat> देखो फैजी थे तो ठीक है, फैजी तो वो अकबर के दरबार में रहते थे, जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है डी परम सत्य आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहने वाला है? तेरहवें क्वेश्चन का आंसर सभी लोग कमेंट सेक्शन में आंसर देंगे। यहां बोला गया है व्यक्तिगत सत्याग्रह आंदोलन के नेता आचार्य जो कह सकते हैं विनोबा भावे थे, उन्होंने कहा, उन्होंने कहां से इस आंदोलन का प्रारंभ किया था? मतलब जो सत्याग्रह आंदोलन हुआ था तो उनके कौन से आचार्य थे, कौन नेता थे? विनोबा भावे थे। उन्होंने उस आंदोलन को कहां से स्टार्ट किया था, आपको यह बताना है। बिल्कुल राइट बेटा, महाराष्ट्र से तो हुआ था, मानते हैं महाराष्ट्र से हुआ था, लेकिन कहां, किस जगह से? महाराष्ट्र तो है नहीं इसमें। पवनार महाराष्ट्र, जिसने भी दिया है ऑप्शन नंबर बिल्कुल राइट होगा, सी इज राइट होगा, महाराष्ट्र में, महाराष्ट्र से हुआ था पवनार महाराष्ट्र। ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है सी बिल्कुल राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहने वाला है? यहां बोला गया है भारतीय संविधान का आर्टिकल 360 किस वित्तीय आपातकाल की घोषणा करने का अधिकार देता है? जो वित्तीय कह सकते हैं वित्तीय आपातकाल होता है वो आर्टिकल 360 के तहत लगता है, और जो आपातकाल लगता है वो घोषणा करने का अधिकार किसको देता है, आपको ये बताना है। हम्म, बिल्कुल राइट, जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है 14 का, केवल राष्ट्रपति को देता है ये वित्तीय अधिकार, केवल जो लगा सकता है, कह सकते हैं वित्तीय आपातकाल जो लगाता है वो राष्ट्रपति लगाता है। आर्टिकल कितने के थ्रू? आप कहोगे आर्टिकल 360 के थ्रू, याद रखना वो 360 के थ्रू लगाता है, जो लिखा है देखो 360, वो वित्तीय आपातकाल 360 के थ्रू लगता है। राष्ट्रीय आपातकाल की बात करें तो 352 के थ्रू राष्ट्रीय आपातकाल लगता है, और वही बात करें वित्तीय आपातकाल 360 हो गया, और राष्ट्रपति शासन लगता है राज्य में, राज्य के अंदर राष्ट्रपति जो शासन लगता है वो लगता है 356 के तहत। याद रखना राष्ट्र में, राज्य के अंदर राष्ट्रपति जो शासन लगता है 356 के तहत, और जो हमारा कह सकते हैं राष्ट्रीय आपातकाल लगता है वो 352 के तहत, और वित्तीय आपातकाल लगता है 360 के तहत। इन तीनों आपातकाल को अच्छी तरीके से याद रख लीजिए, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जो एग्जाम में आपसे पूछ लेता है। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। और भारत में कभी पूछ लेता है कि भारत में एक भी बार किसको अभी तक आपातकाल नहीं लगाएगा, वो लगाएगा वित्तीय आपातकाल, अभी तक नहीं लगाया गया, वो राष्ट्रपति लगा सकता है, लेकिन अभी तक आर्टिकल 360 का यूज ही नहीं हुआ है। 352 का यूज हुआ है, 356 आर्टिकल का यूज हुआ है, लेकिन 360 का अभी तक भारत के अंदर नहीं हुआ है। राष्ट्रपति को अधिकार है लगाने का। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। यहां बोला गया है, पंद्रहवें क्वेश्चन बोला है पृथ्वी की सतह में कितने प्रतिशत का भाग जल है? तो जल कितने प्रतिशत है आपको बताना है, पृथ्वी पर कितने प्रतिशत जल है आपको बताना है।
बिल्कुल राइट होगा। इकहत्तर प्रतिशत क्या है बेटा? जल है। पृथ्वी पर इकहत्तर परसेंट क्या है? जल है। ऑप्शन नंबर बी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से एक ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है। कौन सा एक ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है सभी को बताना। निम्न में से एक ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है, कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है आपको बताना है सोलहवें का। तो जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है मोजिला फ्री फॉक्स जो आप देख रहे हैं free fox, option number A बिल्कुल राइट होगा, जो क्या है एक ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है। बाकी आप जो देख रहे हैं सारे ऑपरेटिंग सिस्टम है। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहने वाला है? कमेंट सेक्शन में आंसर सभी लोग देंगे, क्या रहेगा? कमेंट सेक्शन में सभी लोग आंसर देंगे, इसका क्या रहेगा? देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा, इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहने वाला है? कमेंट सेक्शन में सब लोग बताएंगे इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। यहाँ बोला गया निम्नलिखित में से, निम्नलिखित में से, ठीक है, यहाँ बोला गया निम्नलिखित में से प्रदेश में वर्ष भर वर्षा होती है, तो कौन से प्रदेश में आपको सबसे पूरे वर्ष वर्षा होती है आपको बताना है। मानसूनी या भूमध्य रेखा पर या भूमध्य सागर पर आपको बताना है, या फिर त्रोडा पर। बस सभी लोग कमेंट सेक्शन में आंसर देंगे क्या रहेगा। सत्रह का आंसर क्या रहने वाला है? बिल्कुल ठीक है, जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है भूमध्य रेखा जो होती है, भूमध्य रेखाओं पर क्या होती है सबसे ज्यादा बारिश होती है, ठीक है। ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है बिल्कुल डी इज राइट होगा। यहाँ सत्रह का डी इज राइट रहने वाला है, डी बिल्कुल राइट हो रहा है सभी का कमेंट सेक्शन में, बिल्कुल सही है, ठीक है, हाँ बिल्कुल सही है। एक सौ तेईस देखो एक सौ सही उत्तरी होती है, ये भूमध्य रेखा पर कहाँ होती है, किस जगह पर कैसे ऐसे होती है, तो एक सौ देखो साढ़े तेईस डिग्री, साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी में और साढ़े तेईस डिग्री, साढ़े तेईस डिग्री कैसे होती है उत्तरी पश्चिमी में, सॉरी उत्तरी और दक्षिणी में, दक्षिणी, उत्तरी और दक्षिणी दोनों साइड में जो होता है आकांश, ठीक है, आकांश कह सकते हैं इसको, और ये होता है। तो यहां हमने बात करने वाले हैं जिसने भी बिल्कुल राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर सभी लोग कमेंट सेक्शन में देंगे। यहां बोला गया है कि किस मुगल शासक, देखो किस मुगल शासक ने शासनकाल में, किस मुगल शासक के शासनकाल में जलिया जो हुआ था, जलियांवाला बाग पुनः लगवाया गया था, कह सकते हैं जजिया कर लगवाया गया था, या एक इस कह सकते हैं, हाँ ये बिल्कुल राइट हुआ, मतलब जजिया कर किसके शासनकाल में लगाया गया था ये पूछा गया हमसे, ठीक है। तो जजिया कर किसके शासनकाल में लगाया गया था और किस मुगल द्वारा लगाया गया था ये आपसे पूछा गया।
तो देखो ये मुगल का जो लगाया गया था वो लगाया गया था बेटा जजिया कर जो लगाया था वो किसने लगाया था? जेब भरने के लिए। तो जेब क्या है? औरंगजेब। औरंगजेब जिसने भी दिया है बिल्कुल राइट हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी की ओर जाएंगे, अठारह का बीस राइट होगा। औरंगजेब ने जजिया कर लगाया था। अट्ठाईस, ये क्या आ गया, अठारह का, ठीक है, अठारह का बीस राइट होगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर, उन्नीसवें क्वेश्चन का आंसर सभी कमेंट सेक्शन में आंसर देंगे क्या रहने वाला है। या निम्नलिखित में से, निम्नलिखित में से किस वर्ष भारतीय सैनिकों के लिए समुद्री यात्रा अनिवार्य कर दी गई थी? आपको पूछा गया है जो भारतीय सैनिक थे उनके लिए जो समुद्री यात्रा थी वो अनिवार्य कर दी गई थी, वो किस वर्ष की गई थी कि वो समुद्र में यात्रा कर सकते हैं, तो वो किस वर्ष की गई थी? उन्नीसवें क्वेश्चन का आंसर सब लोग कमेंट सेक्शन में आंसर देंगे। उन्नीस का जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है अठारह सौ छप्पन, बिल्कुल राइट हो जाएगा। अठारह सौ छप्पन में बेटा, अठारह सौ छप्पन में, ठीक है, एक मिनट, एक इसका हाँ अठारह सौ छप्पन ही होगा, अठारह सौ सत्तावन पूरी तरीके से मिल गया था, अठारह सौ छप्पन में इसको अनिवार्य कर दिया गया था। ऑप्शन नंबर बी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया, इस क्वेश्चन का आंसर सब लोग कमेंट सेक्शन में आंसर देंगे। यहाँ बोला गया है जैन धर्म का सबसे महत्वपूर्ण आधारभूत सिद्धांत क्या माना जाता है? देखो जैन धर्म का जो सबसे महत्वपूर्ण आधारभूत सिद्धांत था वो क्या माना जाता है, आपसे पूछा गया है। तो जो सिद्धांत है उस कमेंट आपको बताना है। देखो कर्म है या फिर निष्ठा है, अहिंसा है या विराग है। बीसवें क्वेश्चन का आंसर सब कमेंट देखो, हाँ, बिल्कुल ठीक है, अहिंसा जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है बी बिल्कुल राइट होगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहने वाला है बताइए। इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? बगानी जो बोला गया है, जो बगानी कृषि होती है उसके तहत श्रीलंका में पहली बार किस फसल की खेती की गई थी? ठीक है, जो बगानी या फिर बागनी बोलते हैं इसको, ठीक है, बगानी बोला गया है लेकिन बागनी बोलते हैं इसको कभी भी। तो जो बागानी जो कृषि है उसके तहत श्रीलंका में पहली बार किस खेती का खेती की गई थी हमसे ये पूछा गया है। तो जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है ए कॉफी की, बिल्कुल राइट होगा ऑप्शन नंबर ए कॉफी की की गई थी सबसे पहले श्रीलंका के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन, इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट सेक्शन में देंगे। यहाँ बोला गया सारनाथ में स्थित, ठीक है, जो स्तूप का निर्माण महान मौर्य सम्राट अशोक ने कराया था और ये भारत में स्थित प्रमुख बौद्ध संरचनाओं में से एक है। तो कौन सी संरचना में से एक है आपको ये बताना है। जो आप रिक्त स्थान देख रहे हैं इसको आपको बताना है। रिक्त स्थान की जगह क्या लगा है, स्तर, इस जो स्तूप है, मतलब क्या कह सकते हैं इस स्तूप को, स्तूप को। तो जिसने भी ऑप्शन दिया है धमेक, बिल्कुल राइट होगा। धमेक जो स्तूप है का निर्माण महान सम्राट ने कराया था। ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है बी बिल्कुल राइट होगा। बी जिसने भी दिया है परम सत्य आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहने वाला है देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व एंटीनाइट है? कौन सा तत्व एंटीनाइट है? आपको एंटीनाइट एलिमेंट के बारे में बताना है। एंटीनाइट तत्व कौन सा है? एंटीनाइट एलिमेंट कौन सा है बेटा, सब लोग बताएंगे।
क्यूरियम जिसने बताया ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट है, जिसने सी बताया है तो इसका बिल्कुल राइट होने वाला है, ठीक है। हम्म। जिसका परमाणु क्रमांक कितना होता है? छियानवे, छियालीस, सॉरी, छियानवे, छियानवे होता है। ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है बिल्कुल राइट होगा, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। और जो हाँ सही है, ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है सी बिल्कुल राइट है बेटा, यहाँ तेईस का सी इज राइट है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहने वाला है? कह रहा है जिस स्थिति में सरकार का व्यय उसके राजस्व से अधिक, मतलब जब व्यय का मतलब होता है राजस्व से अधिक हो जाता है, मतलब जो आ, सरकार है हमारी वो क्या कर रही है, व्यय राजस्व से, मतलब इतना कमा तो कम रही है, पैसा कम ले रही है लेकिन उससे ज्यादा खर्च कर रही है, तो उसे क्या कहा जाता है, हमसे बोला गया है। देखो जिस स्थिति में सरकार का व्यय उसके राजस्व से अधिक हो जाता है, ठीक है, तो उसे क्या कहते हैं, तो उसे क्या कहा जाता है, मतलब उसने लोगों से कमाया कम लेकिन खर्च ज्यादा कर दिया, तो उसको क्या कहेंगे। चौबीस का ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है सी बिल्कुल राइट होगा। बजट घाटा बोलते हैं उसके लिए, बजट घाटा, ठीक है, कि उसको बजट में क्या हुआ बेटा, घाटा हुआ, ठीक है, मतलब लिया कम लेकिन खर्च ज्यादा कर दिया तो घाटा हुआ। चलो इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहने वाला है कमेंट सेक्शन में सभी लोग बताएंगे। ये इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, सभी लोग कमेंट सेक्शन में आंसर देंगे। यहाँ बोला गया संसद के सदन के को बुलाने की शक्ति किसके पास है, संसद को बुलाने की शक्ति किसके पास है, प्रधानमंत्री के, अध्यक्ष के, राष्ट्रपति के, उपराष्ट्रपति के। सभी लोग कमेंट सेक्शन में आंसर बताएंगे। पच्चीसवें क्वेश्चन का आंसर क्या रहेगा फटाफट बता दो। बिल्कुल ठीक है, ये तो सभी को बताइए, राष्ट्रपति के पास है बेटा, राष्ट्रपति के पास है संसद को बुलाने का अधिकार है, ठीक है। और हम्म पच्चीस का बिल्कुल राइट रहने वाला है, जिसने भी दिया है बिल्कुल राइट होगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहेगा, छब्बीसवें क्वेश्चन का आंसर सभी लोग बताएंगे। देखो जी नवाब शुजा उद दौला थे, ठीक है, उन्होंने एक बगीचे के लिए बगी के सॉरी बगी के बगी बगीचे के बीच में स्थापित कह सकते हैं सफदर, जो सफदरगंज है, ठीक है, सफदरगंज के जो मकबरा था उसका निर्माण करवाया था। तो एक सफदरगंज का मकबरा था उसका निर्माण कराया था, ठीक है, नवाब शुजा उद दौला ने। तो उस वो कहां पर स्थित है आपको बताना है, किस जगह स्थित है वो पूछा गया हमसे। तो ये जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है दिल्ली में, बिल्कुल राइट होगा, दिल्ली वाले सभी राइट होंगे, दिल्ली में कराया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक है, तो सफदरगंज जो मकबरा है वो दिल्ली में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है कमेंट सेक्शन में सब लोग बताएंगे। सत्ताईसवें क्वेश्चन का आंसर, इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहने वाला है। यह बोला है डॉट डॉट ने मेहर मेहर उन निशा से निकाह किया था। तो मेहर उन निशा से किसने निकाह किया था, जिसे उन्होंने नूरजहां या फिर विश्व ज्योति की उपाधि प्रदान की थी, जिसे उन्होंने क्या किया, नूरजहां की उपाधि प्राप्त प्रदान की थी कि भाई तुम नूरजहां की तरह हो। तो उसने किसने, इसने कह सकते हैं कि मेहर जो उन निशा है उनसे किसने निकाह किया था, आपसे पूछा गया। सत्ताईस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? जिसने भी ऑप्शन दिया जहांगीर, बिल्कुल राइट होगा। जहांगीर ने मेहर उन निशा से निकाह किया था और जिसे उन्होंने नूरजहां की उपाधि दी थी। ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है डी बिल्कुल राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, यहाँ बोल निम्नलिखित में से कौन सा तत्व लेंट लेंथेनाइट एलिमेंट है, लेंथेनाइट तत्व कौन सा है? तो देखो मैंने आपको बताया एंटीनाइट और लेंथेनाइट ये सबसे ज्यादा एग्जाम में पूछे जाते हैं, एक से दो क्वेश्चन बनेगा इनसे, तो आप इस क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ लेना। इस क्वेश्चन को मैंने ट्रिक से भी लिखवा रखा है, मैंने याद करा रखा है, आप उसको देख लेना बीएससी वाले की ट्रिक में, इसको आप ध्यान से देखो। जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है सी परम सत्ता आंसर होगा सी, ठीक है। जिसने भी ऑप्शन नंबर देखो अट्ठाईस का सी दिया है परम सत्ता आंसर है, सी वाले सभी राइट होंगे। सेरियम बिल्कुल राइट होगा, अट्ठाईस का सी सेरियम, जिसे सी ई से प्रदर्शित किया जाता है, सी ई, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं, ठीक है। और इसका परमाणु क्रमांक की बात की जाए, परमाणु क्रमांक होता है अट्ठावन, याद रखना अट्ठावन। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? जो आप देख रहे हैं दर्रा, ये कौन सा दर्रा है? ये दर्रा उत्तराखंड और तिब्बत को जोड़ता है और गंगोत्री के उत्तर में स्थित है, गंगोत्री के उत्तर में स्थित है, लेकिन कौन सा ऐसा दर्रा है जो उत्तराखंड और तिब्बत को जोड़ता है? उस दर्रे का आपको नाम बताना है। मुलिंगला जो दर्रा है, ऑप्शन नंबर डी की ओर जाएंगे, मुलिंगला दर्रा बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, तीसवें क्वेश्चन का आंसर सब लोग कमेंट सेक्शन में आंसर देंगे। यहाँ बोला गया भारत की संसद में निम्नलिखित शामिल है, मतलब निम्नलिखित शामिल क्या, भारत की संसद में क्या क्या शामिल है आपको बताना है। राष्ट्रपति, लोकसभा, राज्यसभा, या लोकसभा राज्यसभा। देखो राष्ट्रपति, लोकसभा, राज्यसभा तीनों से मिलकर संसद बना है। जिसने भी ऑप्शन नंबर तीस का ए दिया है परम सत्ता आंसर है। तो इसमें से आपके कितने क्वेश्चन राइट गए मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। यदि आपके इसमें सत्रह या अठारह भी प्लस सही है तो आप बहुत अच्छे हैं, कोई इशू नहीं आने वाला, आप बड़े आराम से खेल रहे हैं। अठारह भी क्वेश्चन प्लस है तो आप सही जा रहे हैं, ठीक है। तो आप अपने डेली अपनी क्लास को अटेंड करिए, छः बजे से क्लास चलती है। प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना। Thank you for watching this video, bye bye.